हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, Adani Group का स्टॉक रोलर कोस्टर राइड का मजा दे रहा है, कभी क्विकली ऊपर कभी क्विकली नीचे, और इतनी स्पीड से हो रहा है कि ट्रेडर हैरान और परेशान है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद गिरावट हुई, फिर लास्ट तीन दिन में थोड़ी थोड़ी गुडी गुडी न्यूज आई तो तेजी हुई, और वापस से इतने सारे बम एक साथ फूटे कि आज गिरावट हो गई। और उसी पर एक प्यारी सी मीम मैंने बनाई है, मैं आपको दिखाता हूं। तो यहां पर ये मीम इंस्टाग्राम पे है, अगर आप इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते हैं तो फॉलो कीजिए।
हो? जी मंदिर चला जाता हूँ। बहुत बढ़िया।
इसको फिर से दिखाते हैं, ये देखिए।
जब तुम तनाव में होते हो तो क्या करते हो? जी मंदिर चला जाता हूँ। बहुत बढ़िया। ध्यान वान लगाते हो वहाँ? जी नहीं, लोगों के चप्पल जूते मिक्स कर देता हूँ, फिर उन लोगों को देखता रहता हूँ। उनको तनाव में देखकर मेरा तनाव दूर हो जाता है।
अभी अगर देखा जाए तो मजाक की बात अलग है, बट Adani Group के इन्वेस्टर की कहानी कुछ ऑलमोस्ट इसी तरीके की है। और आप इंस्टाग्राम से जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो सबसे पहले वन बाय वन जानते हैं क्या-क्या बम फूटा, और लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट बात, और साथ में कल के लिए बेहतरीन शेयर। तो चलिए शुरू करते हैं adani wilmar से। हिमाचल प्रदेश के में जो Adani Group की कंपनी है adani wilmar, वहां पर स्टेट एक्साइज और टैक्सेशन डिपार्टमेंट ने छापा मारा। ये कल रात हुआ है, देर रात आठ तारीख को। ये छापा इसलिए मारा गया क्योंकि कंपनी पर आरोप लगा है कि उसने पिछले पांच साल से जीएसटी का भुगतान नहीं किया। लेकिन adani wilmar का कहना है कि टैक्स अधिकारी को कंपनी के संचालन में कोई गड़बड़ी नहीं दिखी। टैक्स डिपार्टमेंट ने इस कार्रवाई के तहत कंपनी के स्टेट ऑपरेशन से जुड़े इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम की जानकारी मांगी है। Adani Group की हिमाचल प्रदेश में कुल सात कार्यरत कंपनियां हैं, जिनमें फलों के लिए कोल्ड स्टोर से लेकर किराना सामान की सप्लाई शामिल है। यहां पर adani wilmar ने एक ऑफिशियल बयान दिया है कि टैक्स डिपार्टमेंट के अधिकारियों को कंपनी के ऑपरेशन और लेन देन में कहीं कोई गड़बड़ी नहीं मिली है। हम ये स्पष्ट करना चाहते हैं कि जीएसटी कानून के नियम छियासी बी के तहत कंपनी को नगद में टैक्स लायबिलिटी का भुगतान करने की जरूरत नहीं है। साथ में इस बात पर भी जोर देना चाहते हैं कि यह संबंधित अधिकारियों द्वारा किया गया एक नियमित परीक्षण था, निरीक्षण था, कोई छापा नहीं है जैसा कि मीडिया में कहा जा रहा है। तो ये किसने कहा? ये adani wilmar ने कहा। सवाल ये है, जिसने छापा मारा उस अधिकारी ने क्या कहा? वहां से कोई ऑफिशियल बयान नहीं है। ये है एक कॉन्फ्लिक्ट, समझिएगा। जब दोनों साइड से अगर एक जैसा बयान आए तो माना जा सकता है। तो वो एक मिसिंग पार्ट है जिसका इंतजार सबको रहेगा कि भैया ऑफिशियल बयान वहां से भी आ जाए, क्योंकि लोगों के पैसे लगे होते हैं और ऐसी न्यूज़ पर एक तो निगेटिव खबर चल रही है और निगेटिव खबर इंसान को परेशान कर देती है। तो आपको क्या लगता है, आप adani wilmar के दिए गए जो सफाई है उससे संतुष्ट हैं कि हाँ ये यूं ही था या कुछ गड़बड़ है? कमेंट में जरूर बताइएगा। अब बात करते हैं दूसरे बम की, MSCI Adani Group की एमएससीआई ने कहा है कि वो Adani Group की कंपनी के शेयर के फ्री फ्लॉट फ्री फ्लॉट की स्थिति की रिव्यू करेगा और साथ ही अपने इंडेक्स में शामिल होने की Adani Group के शेयर की जो योग्यता है उस पर विचार करेगा। ध्यान से सुनिएगा। अब ये रिपोर्ट आने के बाद हुआ है। अब यहां पर कहना यह है कि उसे Adani Group से जुड़े कुछ खास सिक्योरिटीज की फ्री फ्लॉट स्थिति और एलिजिबिलिटी के बारे में कई मार्केट पार्टिसिपेंट्स के फीडबैक मिले। अब अगर MSCI Adani Group की कंपनियों के फ्री फ्लॉट शेयर की संख्या घटाने का फैसला करता है तो शेयर के प्राइस पर निगेटिव इंपैक्ट आएगा। एमएससीआई के रिव्यू करने की जो फैसले की खबर है, इसके बाद आपने क्या देखी? शेयर में गिरावट देखी। अब आप कहोगे ये कौन है, फ्री फ्लॉट क्या है? तो देखिए एमएससीआई का पूरा नाम है मॉर्गन स्टैनली कैपिटल इंटरनेशनल। ये एक इन्वेस्टमेंट रिसर्च फर्म है जो ग्लोबल इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर को स्टॉक इंडाइसेस और गवर्नमेंट टूल, गवर्नेंस टूल देता है। इंडेक्स फंड, हेज फंड और exchange traded fund MSCI indices को बेंचमार्क मानते हैं और उसी के आधार पर अलग-अलग मार्केट में इन्वेस्टमेंट के फैसले, एलोकेशन के फैसले लेते हैं। और एमएससीआई इंडेक्स में किसी तरह का बदलाव होने पर stock market में बड़ी खरीदारी या बड़ी बिकवाली आप लोग देखते हैं जो होता है, और वो अगर कुछ हुआ तो देखने को मिल सकती है। ये जो रिव्यू होता है हर तिमाही पर होता है, हर छह महीने पर वो अपने इंडाइसेस को रीबैलेंस करता है। रीबैलेंस के बाद एमएससीआई इंडाइसेस से कुछ शेयर को हटा दिया जाता है, कुछ को ऐड कर दिया जाता है, जिसके बारे में अगर आप प्रॉपर फॉलो करते होगे तो आपको पता होगा। इससे मार्केट में कुछ शेयर में खरीदारी बढ़ती है तो कुछ में बिकवाली। 30 नवंबर 2022 में चले जाएं तो एमएससीआई ग्लोबल स्टैंडर्ड इंडेक्स में 6 भारतीय कंपनियों के शामिल किया गया था और उसके बाद इंडियन मार्केट में 9010 करोड़ रुपए की खरीदारी हुई थी। अब आप कहोगे ये तो अच्छी बात आपने बता दी, फ्री फ्लॉट का मतलब क्या है? तो किसी कंपनी के उन शेयर से है फ्री फ्लॉट का मतलब जो पब्लिक ट्रेडिंग के लिए उपलब्ध रहते हैं, और एमएससीआई उन शेयर को फ्री फ्लॉट मानता है जो कुल शेयर में से इन विदेशी इन्वेस्टर को खरीदने के लिए पब्लिक इक्विटी मार्केट में उपलब्ध होते हैं। और अदानी सुमन जो ग्रुप है उनकी 8 कंपनी के शेयर एमएससीआई इंडेक्स में है, जिसमें Adani enterprises, Adani port, Adani total gas, Adani green, Adani transmission, Adani power, Ambuja और एसीसी है। अब यहां पर एक और इंटरेस्टिंग सी कहानी हुई है कि एमएससीआई के इस ऐलान के बाद जो हिंडनबर्ग के फाउंडर हैं नाथन, नाथन एंडरसन, जिन्होंने ये सारा गेम किया है, वो बड़े खुश हैं और वो कह रहे हैं कि भैया ये जो बयान आया है ये इस बात को बताता है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में दम है। अब यहां पर आपको एक चीज और बता दूं, दम है नहीं है वो भगवान जानते हैं, बट हिंडनबर्ग ग्रुप ने Adani Group के शेयर में शॉर्ट सेलिंग करके अरबों रुपए की कमाई तो कर ली है। और वहीं पर रिटेल वाले जो सिर्फ तेजी तेजी के पीछे जाकर इन्वेस्ट करते हैं वो बहुत ही हायर लेवल पर Adani Group में फंसे हुए हैं, ये भी उतना ही बड़ा सच है। और यही है एक stock market की सच्चाई, जहां कोई कमा रहा है और कोई गंवा रहा है। अब हम बात करते हैं तीसरे बम की। वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्त, जिससे हमें भी प्यार मिलता रहे। और 10 फरवरी कल से शुरू हो रही है stock market मास्टर क्लास, जहां पे सबसे प्यारी चीज़ कोई भी सीख कर कमा सकता है। जैसे आज भी मैं लाइव आया था, कल जो स्टॉक दिया लाइव मार्केट में दिया, तो वो सब चीज़ें आपको पूरी फ़ायदा करेंगी। साथ में हम आपको देने वाले हैं ट्रेडिंग के लिए स्टॉक लेवल, क्योंकि आप सब लॉस में रहते हैं, तो आप सीख भी रहे हैं, कमा भी रहे हैं, आपका हौसला भी बढ़ रहा है, और हौसला बढ़ता है तो डिसीजन सही होता है, हैंड होल्डिंग भी मिलेगा। तो कैश फ्यूचर ऑप्शन जहां मन ट्रेड कर लो, Nifty Bank निफ्टी जहां मन ट्रेड कर लो, और एक रियल सपोर्ट सिस्टम जो एक हर बिगनर को ज़रूरत होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग तो सिर्फ इस डर से नहीं सीखते हैं कि क्या मैं सीख पाऊंगा, मुझे तो इंग्लिश ही नहीं आती है, मेरे को लैपटॉप ही नहीं आता है। दोस्त कोई भी सीख सकता है, बस जुनून और पागलपन होना चाहिए, और जुनून पागलपन है तभी तो आप stock market के अंदर हैं। लेकिन अपने मेहनत के पैसे को बर्बाद ना करें और 10 फरवरी की क्लास को ज्वाइन करें nine seven zero eight zero nine four three two one पर कॉल करके। आपको बहुत कुछ मिलेगा और आप टीम से बात करेंगे तो समझ में आ पाएगा कि कैसे हम आपके लिए डेडिकेटेड हैं आपको सिखाने के लिए और कमा के देने में हेल्प करने के लिए। बात करते हैं तीसरी बम की। Adani Group पर तीसरा बम के रूप में बात करें तो फ्रांस की टोटल एनर्जी ने झटका दे दिया। उन्होंने कहा कि उसने Adani Group के 50 अरब डॉलर के हाइड्रोजन प्रोडक्ट जो प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट था उसको होल्ड कर दिया, और जो आरोप लगे हैं उस आरोप के कारण ऐसा किया है। और कहा गया है कि ऑडिट का रिजल्ट पेंडिंग रहने तक वो कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करेंगे। यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये जान लीजिएगा कि टोटल एनर्जी Adani Group में सबसे बड़ा विदेशी इन्वेस्टर है। फ्रांसीसी तेल कंपनी Adani Group के हाइड्रोजन वेंचर में 25% हिस्सेदारी लेने वाली थी और ये घोषणा पिछले साल जून में हुई थी। कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं हुआ था, ये ध्यान से रखिएगा। और बहुत क्लियर जो टोटल एनर्जी के सीईओ हैं उन्होंने कहा कि भैया स्पष्ट रूप से हाइड्रोजन प्रोजेक्ट को तब तक रोक दिया जाएगा जब तक हमारे पास हिंडनबर्ग द्वारा लगाए गए आरोप पर Adani Group से स्पष्टता ना हो। ये है मास्टर स्ट्रोक, और ये वो मास्टर स्ट्रोक है ना जहां पे मैं आपको अभी लास्ट में थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा जो आपको बहुत हेल्प होगी। पहले सुन लेते हैं कि उन्होंने और क्या कहा। उन्होंने कहा इस प्रोजेक्ट की घोषणा हुई थी लेकिन अभी तक कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं हुआ था और अभी साइन हम करेंगे नहीं जब तक स्पष्टता ना हो। अब क्या है देखो, चाहे कोई भी जांच जांच एजेंसी कैसे भी जांच कर ले, जांच हो ना हो, लेकिन अब अगर Adani Group में दम है और इंटरनली वो मजबूत है और सच के साथ है, तो जब वो रिपोर्ट टोटल एनर्जी को देगा और उस सारे रिपोर्ट के आधार पर जब टोटल एनर्जी खुश हो जाएगा कि नहीं सब सही है, सब परफेक्ट है, और तब वो अपने पैसे लगाएगा, तब आप जान लीजिएगा कि वो एक रियल ग्रीन सिग्नल की तरह होगा। वहां पर एक रियल ग्रीन सिग्नल आपको मिलने वाला है, जहां पर कोई ग्रीन सिग्नल आपको ये नहीं दे पाता है कि भैया हम Adani Group में कोई तो बताए कि सही क्या है गलत क्या है, राइट है ना। यही तो चीज है, क्योंकि हर इंसान अपनी दिशा में बात करता है। तो मेरा मानना है कि ये जब टोटल एनर्जी का अपडेट आएगा ना, वो एक अपने आप में बहुत बड़ा ठप्पा होने वाला है कि Adani Group सही है। और अगर नहीं हो पाया तो आप जान लीजिए कि कुछ तो गड़बड़ है जिसके कारण टोटल एनर्जी बाहर हो गया। इस चीज को वीडियो रिकॉर्ड के फॉर्मेट में रख लीजिए, लिख के रख लीजिए, बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। क्या आप मेरी बात से एग्री करते हैं? तो प्लीज जरूर बताएं और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए, क्योंकि ये जो पार्ट है एक लाइफ चेंजिंग पार्ट होने वाला है एज एन इन्वेस्टर सबके लिए। हम बात करते हैं कल के लिए बेहतरीन शेयर पर, लेकिन उससे पहले बता दें ऑलरेडी उठापटक चल रही है। मैं लगातार कह रहा हूं भैया शांति में रहिए, अच्छी न्यूज़ आएगी दो दिन ऊपर, बुरी न्यूज़ आएगी दो दिन नीचे, इसी तरह का इंस्टॉलमेंट चलता रहेगा। बेहतर है, मेहनत के पैसे हैं, दूसरे स्टॉक में मस्त पैसा बन रहा है जो ऑलरेडी आप देख रहे हो, चाहे कहीं भी पेटीएम में देख लो, केपीआईटी में देख लो, सीमेंस में देख लो, हर जगह पैसा बन रहा है, एस में देख लो, तो फिर क्यों उंगली करना। चलते हैं कल के लिए बेहतरीन शेयर पर। उससे पहले देख लीजिए, चाहे एस हो, केपीआईटी हो, पेटीएम हो, इन सब शेयर से पैसा बना जो कल की वीडियो में हमने आप लोगों को दिया था इसमें, और आज लाइव सेशन में भी आके हमने बहुत क्रिस्प क्लियर आप लोगों को हेल्प करी कि आपको फ़ायदा हो सके। प्रॉपर अगर फॉलो करेंगे और चैलेंज लेंगे तो दोस्त कुछ कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं है, यहीं पर आपको इतना कुछ मिलेगा कि आप, आप आराम से कमा सकते हैं, बशर्ते पॉजिटिव थिंकिंग, पॉजिटिव सोच होना ज़रूरी है। वहाँ पर हम निफ्टी से शुरू करते हैं कि निफ्टी अगेन वही साइडवेज में है और अठारह हज़ार पचास वगैरह के ऊपर चले तो ज़्यादा दम आएगा। वहाँ पर अगर हम बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी तो भैया इकतालीस हज़ार साढ़े सात सौ आठ सौ के ऊपर चल ही नहीं पा रही है, वहीं पर से अटकी पड़ी है। तो ये एक मेजर ध्यान रखने वाली चीज़ है कि ये एक बहुत धमाका मेक और ब्रेक बनने वाला है। जी हाँ, बाकी ऐसी अपडेट के लिए ट्विटर या Telegram जो है लिंक, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्योंकि बहुत सारा फर्जी लिंक चल रहा है, प्लीज़ बच के रहिएगा। लिंक जो डिस्क्रिप्शन में उसी से जुड़िएगा। बाकी कई बार आता है कि फर्जी, अम, चैनल है सर Telegram का जिस पे टिप्स दी जा रही है, उसके पैसे लिए जा रहे हैं, तो प्लीज़ ऐसा कुछ नहीं है, आप कहीं भी जुड़े हैं वो प्योर फर्जी है। जो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जो आपको यहाँ पर हम दिखा रहे हैं, देख रहे हैं, दो लाख उनसठ हज़ार एक सौ अंठानवे सब्सक्राइबर है। This is original link, please ध्यान रखिएगा।
एशियन पेंट, जहाँ पे हम ये मानते हैं कि अट्ठाईस सौ पच्चीस तीस इसका रियल मेक और ब्रेक बनेगा, नोट कर लीजिए। और एक हमको याद है, एक दिन आपको हमने दीपक नाइट्राइट दिया था और दीपक नाइट्राइट अगले दिन चला था सौ रुपया, और उस दिन भी हमने कहा था बहुत अच्छा ट्रेड है। और आज हम डिवीज लैब आपके पास लेकर आए हैं। यहाँ पर हमारी नज़र में डिवीज लैब बहुत अच्छा लेवल बन रहा है। कैसे दिखाते हैं, एक अच्छी खासी गिरावट हुई और अच्छी खासी गिरावट के बाद एक दो तीन चार दिन तक डिवीज लैब अटका हुआ है। वहाँ पर ये जो है ना, इसका रियल मेक और ब्रेक पर है, एक धमाका। अब कहोगे कि ये कैसे, तो टू सेवन डबल जीरो के नीचे अगर बंद हुआ तो आप समझो और गिरावट होगी, और वहीं पर ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के ऊपर में निकला तो अच्छी तेजी होगी, नोट कर लीजिएगा। अतुल ऑटो एक टॉप लगा तीन सौ उनहत्तर का, गिरावट हुई और वापस से ब्रेकआउट हुआ, तो थ्री एटी थ्री के ऊपर चलेगा अच्छा है, और थ्री सिक्सटी सेवन इसका सपोर्ट लेवल है। कैंपस एक्टिववेयर कोशिश में है निकलने की, तो चार सौ के ऊपर, यानी चार सौ इसका रियल मेक और ब्रेक होने वाला है। जुबिलेंट फूडवर्क्स के बारे में बात करें तो आप लोगों के साथ शेयर किया था हमने कि फोर ट्वेंटी के पास का सपोर्ट और फोर फिफ्टी का ब्रेकआउट, तो फाइनली उसके ऊपर हुआ है और सपोर्ट लेवल ही लिया है, धीरे धीरे चल रहा है। तो फोर फिफ्टी सपोर्ट हो गया, जिसमें अगर इसने अच्छा चलना है तो फोर सिक्सटी के ऊपर चलना ज़रूरी है। उसके बाद नेक्स्ट स्टॉक है मेट्रो का। उससे पहले बता दूं, जो स्टॉक हमने पहले दिए थे उसमें पैसा बना है और जो लेवल अभी तक ट्रिगर्ड नहीं हुए हैं वो एज इट इज़ वैलिड है, उसका पूरा ध्यान रखिएगा। मेट्रो गिरावट हुई, साइडवेज रहा, अब ब्रेक करके निकला है तो सात सौ सत्तर इकहत्तर सपोर्ट और सात सौ नब्बे के ऊपर चलता है तो अच्छा रहेगा। तो इस तरीके से ये कहानी है। आप वन मंथ का चैलेंज लें, प्रॉपर फॉलो करें, पेपर में लेवल नोट करें, आपको बिल्कुल फ़ायदा होगा पैसे कमाने में। ये भाई वाली प्रॉमिस है। और जब से हमने ये चैनल बनाया है तब से लगातार हम ये स्टॉक लेवल आपको देते आ रहे हैं कि आप कमा सकें। और इससे ज़्यादा के लिए अगर आप एक सीरियस ट्रेडर हैं, मार्केट में सच में कैरियर बनाना चाहते हैं, सच में मार्केट से रिटर्न कमाना चाहते हैं, तो एक चीज़ तो जान लीजिएगा, बिना सीखे ज़िंदगी में कोई काम सफलता से हुआ ही नहीं। कोई भी काम, ना जॉब ना बिजनेस। तो stock market में भी बिना सीखे कभी पैसा बनेगा ही नहीं, चाहे आप किसी को फॉलो कर लीजिए, चाहे कुछ भी कर लीजिए। लेकिन वहाँ पर सीखने के बाद जब एक हैंड होल्डिंग मिलती है, एक ट्रू मेंटरशिप मिलती है, जहाँ पर बेसिक से जो हम कहते हैं कि कोई भी सीख सकता है, तो उन सब चीज़ों के बाद एक लाइफ चेंजिंग मोमेंट मिलती है जो हम आपको 10 फरवरी की क्लास में देने वाले हैं। और साथ में बहुत कुछ मिलेगा। जो सबसे ज़्यादा तो हमने आपके कमाने का इंतज़ाम कर दिया, जो मुझे लगता है सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होती है आप लोगों की डिमांड, क्योंकि आप लोग एक हारे हुए खिलाड़ी की तरह ट्रीट करते हो, हौसला टूटा हुआ, तो आपके हौसले को बढ़ाने की कोशिश में ये कोशिश है। तो बस मुलाकात करते हैं और सीखेंगे तो कमाएंगे। Nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए और बात कीजिए। Thank you.